तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 4th semester के हिंदी के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है और वो B.A 4th semester के और उनका सब्जेक्ट हिंदी है, तो उनको ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है देखना, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और ये क्वेश्चन ऐसे वैसे क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन परीक्षा में बार बार रिपीटेड वाले क्वेश्चन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आ, सेमेस्टर आपका फोर्थ है और जो सब्जेक्ट है वो हिंदी है और जो प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है उसका नाम है हिंदी अनुवाद। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे आपकी परीक्षा में आएंगे B.A 4th semester में, वो अनुवाद से जुड़े होंगे, यानी कि हिंदी अनुवाद से जुड़े क्वेश्चन होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और हिंदी अनुवाद का मतलब ये हुआ जैसे कि आप लोग जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन बोलते हैं, ठीक है, तो उसी से संबंधित क्वेश्चन होंगे। ओके, तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि अनुवाद की परिभाषा देते हुए उसके महत्व पर प्रकाश डालिए। मतलब कि अनुवाद होता क्या है, परिभाषा बताइए भैया। और अन-, मतलब कि दैनिक जीवन में या फिर, अ, जो प-, अनुवाद होता है इसका महत्व क्या है, यूज, यूज क्या है, है क्या क्या, ठीक है, ये इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, तो इन सभी पे हम जानेंगे। बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है आप सभी के लिए। तो चलिए आते हैं आंसर पे। और इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन आंसर दोनों इंक्लूड किए हैं ताकि आपको भटकना ना पड़े उधर उधर, ठीक है। अ, चलिए, तो पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न का उत्तर है कि किसी भी भाषा में कही या लिखी गई बात का दूसरी भाषा में सार्थक परिवर्तन अनुवाद कहलाता है। ध्यान सुनेंगे, किसी भी भाषा में कही गई या लिखी गई बात का दूसरी भाषा में सार्थक मतलब कि एडजेक्टिव परिवर्तन अनुवाद कहलाता है। जैसे कि आपने हिं-, इंग्लिश में लिखा, इंग्लिश में एप्पल, तो आपने एप्पल लिखा, एक ये क्या हो गया, इंग्लिश वर्ड हो गया, ठीक है, तो ये एक भाषा हो गई। और अगर इसको एप्पल के बारे में हमको हिंदी में नहीं मालूम है, ठीक है, तो फिर आपको क्या करने की मतलब कि क्या ज़रूरत पड़ेगी कि आप एप्पल का मतलब जाने, वहाँ पर आप ट्रांसलेशन का यूज करेंगे या फिर ट्रांसलेट करेंगे, डिक्शनरी यूज करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर एक ट्रांसलेशन कार्य करता है। क्या करता है, ट्रांसलेशन। उसके बाद जब ट्रांसलेट करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा कि भैया इसको बोला जाता है हिंदी में सेब, ठीक है। तो एक भाषा से यानी कि इंग्लिश से हिंदी में हमने इसको कन्वर्ट किया, तो इस पूरे प्रोसेस को, इस पूरे परिवर्तन को, ठीक है, हम कहेंगे सेब। यानी कि किसी भी कही गई भाषा या लिखी गई बात दूसरी भाषा में परिवर्तन करना अनुवाद कहलाता है। तो एक भाषा से हमने दूसरी भाषा में कन्वर्ट किया, बीच में ट्रांसलेटर लगा, ठीक है, उसके बाद इस सेब में आ गया, मतलब कि सेब इसका मतलब होता है। तो इस प्रकार आप लोग समझिए, और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और इसका जो यूज है अलग-अलग क्षेत्रों में होता है, जो कि आगे हम जानेंगे। उसके बाद आ जाएंगे, अगला पॉइंट है कि अनुवाद का कार्य बहुत पुराने समय से होता आया है। कोई ये अनुवाद जो है वो आज से नहीं चल रहा, ये बहुत दिनों से ये प्रोसेस चल रहा है, बस हो सकता है कि आप जानकारी ना हो या फिर आप समझ ना पाए हो, ठीक है। तो अनुवाद ये बहुत दिन से वर्क कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जैसे कि वो विदेश से आते हैं लेकिन उनको हिंदी नहीं मालूम होती, विदेश से आते हैं भारत देश में तो उनको तो हिंदी मालूम नहीं होती, तो वो क्या करते हैं वहाँ पर वो ट्रांसलेटर जो होते हैं उनका यूज करते हैं।
ऐसे इंसान का यूज करते हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों जानते हो। तो भैया जो विदेश से आएगा आ, तो उसका यूज करेंगे जो ट्रांसलेटर इंसान होगा। ट्रांसलेटर मशीनरी हुए हो सकता है और फिजिकल यानी कि आदमी भी हो सकता है, ठीक है। तो उसका यूज करेंगे, उससे पूछेंगे भैया यहाँ की जो जनता वो क्या कह रही है, तो उस चीज़ को वो इंग्लिश में कन्वर्ट करके विदेश को बताए, विदेश वाले जो इंसान आ रहा है भारत उसको बताएगा कि हाँ भैया इस चीज़ ये कह रहा है हिंदी में, मतलब कि ए, ये चीज़ कह रहा है हिंदी में, और उसको इंग्लिश में समझा देगा विदेश वालों को कि हाँ ये मतलब इसका ये है, तो समझ जाएगा। तो इस प्रकार यूज होता है। हालांकि आगे हम बात करेंगे। अगला पॉइंट है कि संस्कृत में अनुवाद का कार्य बहुत पुराने समय से होता आ रहा है। तो संस्कृत में बहुत पुराने से आ रहा है, आप सभी अच्छे से परिचित हैं। और अन्य भी भाषा हैं, कोई भी भाषा, संस्कृत हो, उर्दू हो, फारसी हो, ठीक है, मराठी हो, तेलुगु हो, तमिल हो, इंग्लिश हो, फ्रेंच हो, चाहे कोई भी लैंग्वेज हो, ठीक है, उसको किसी भी दूसरी भाषा में कन्वर्ट करने का प्रोसेस ही अनुवाद कहलाता बस, ठीक है। संस्कृत में अनुवाद का जो कार्य है बहुत पुराने समय से होता आया है। संस्कृत में अनुवाद शब्द का शिष्य द्वारा गुरु की बात के दोहराए जाने, पुनः कथन, समर्थन के लिए प्रयुक्त कथन, आवृत्त जैसे कई संदर्भों में किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका बेसिक परिचय लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे कि जैसे कि हालांकि इस मुद्दे पे यहाँ पर मेन मेन यही था, आपको इतना लिख देना, आगे हम इसको नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि ये आपके काम का नहीं है, इतना मेन पॉइंट है यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा वाद शब्द में अनुपसर्ग है, ये हम नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये, ये आपके लिए मैंडेटरी नहीं, बाकी आपकी इच्छा आप पढ़ भी सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग इग्नोर कर दीजिए। तो आपने अब परिभाषा जान ली, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा परिचय जान लिया। आप जानते हैं कि अनुवाद जो है इसका महत्व क्या है, ठीक है। क्वेश्चन में था परिभाषा भी बताइए, महत्व बताइए, तो परिभाषा तो हमने जान ली, अब महत्व जानते हैं। तो अनुवाद के महत्व को दो विभिन्न जो ऑप्शन है या फिर दो तरीके हैं उनके माध्यम से समझेंगे। अनुवाद के महत्व को दो भिन्न परंतु संबंधित संदर्भों में आर्थिक अस्पष्टता से समझाया जाता है, जिसमें से पहले नंबर पे है सामाजिक एवं व्यवहारिक महत्व, ठीक है। पहला है सामाजिक और व्यवहारिक महत्व क्या है अनुवाद का। तो सामाजिक संदर्भ में अनुवाद व्यापार अनौपचारिक परिस्थितियों में होता है। इसका संबंध दो भाषिकता की स्थिति से है। दो भाषिकता का अर्थ है एक समय में दो भाषाओं का प्रयोग। दो ही भाषिकता का मतलब होता है कि एक ही समय में दो भाषाओं का प्रयोग। वर्तमान युग के समाज का एक बृहद भाग ऐसा है जो सामाजिक संदर्भ की अनौपचारिक स्थिति में दो भाषा, भाषाओं का वैकल्पिक प्रयोग करता है। सामान्य रूप से प्रत्येक शिक्षित व्यक्ति नगरीय परिवेश का अर्धशिक्षित व्यक्ति दो भिन्न भाषाभाषी राज्यों के सीमा प्रदेश में रहने वाली जनता तथा भाष, ठीक है, भाषाई अल्पसंख्यक, इनमें अधिक स्पष्ट रूप से द्विभाषिकता की स्थिति देखी जाती है। यह द्विभाषिकता प्रायः आफ्रित संयुक्त कोट की होती है। इस स्थिति में अनुवाद सामाजिक भाषा व्यवहार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये जो औपचारिक शब्द है, अनौपचारिक शब्द है, इसका इंग्लिश में मतलब होता है इनफॉर्मल, मतलब कि अनियमित कोई कार्य, ठीक है। तो कुल मिला के हर समाज में जो है वो जो अनुवाद होता है उसकी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इससे होता ये है कि कोई चीज़ हो, कोई भाषा हो, कोई व्यक्ति है, वो उस चीज़ के बारे में नहीं जानता है तो उसको उस भाषा में बताया जाता है जिस भाषा में वो समझने योग्य हो। क्योंकि हर एक इंसान की जो सेम टू सेम भाषा नहीं होती है, वो उसको किसी न किसी, जैसे कि आपको कोई मान लीजिए कि आपको एकदम जिसको बोलते हैं देहाती लैंग्वेज, ठीक है, एक होती है कि शहरी लैंग्वेज है, दोनों हिंदी ही, लेकिन क्या बोलते हैं कि इसको थोड़ा मतलब कि ए, ऐसा बोला जाता है कि हाँ लगती कि कि देहाती लैंग्वेज है, ठीक है। कोई शहर से आया व्यक्ति तो वो ऐसा लगेगा कि मालूम नहीं है शहर से आया व्यक्ति क्या बोल रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर अगर कोई जानने वाला है, शहर की भाषा भी समझता है, गाँव की भाषा समझता है, तो बोल देगा कि हाँ भैया ये चीज़ें कह रहे हैं, ठीक है। तो इसका यूज़ समाज और व्यवहारिक जो होता है उसमें बहुत महत्व है। इसके बारे में यहाँ पर अपने परिचय जाना। अब इसका यूज है शैक्षणिक एवं ज्ञानात्मक महत्व भी इसका बहुत ज़्यादा है। तो शैक्षणिक एवं ज्ञानात्मक संदर्भ में अनुवाद व्यापार औपचारिक स्थिति में होता है, इसमें मतलब कि नियमित रूप में होता है, ठीक है। और जबकि सामाजिक और व्यवहारिक में अनियमित रूप जिसको बोलते हैं इनफॉर्मल, और शैक्षणिक एवं ज्ञानात्मक में फॉर्मल होता है जिसको औपचारिक बोलते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे, नियमित और अनियमित। अगला प्रश्न है कि अनुवाद और रोजगार, यानी कि अगर आपको ट्रांसलेशन करना अच्छे से आता है, कई सारी लैंग्वेजों का आप लोग ट्रांसलेट किसी भी लैंग्वेज में कर सकते हैं, कई सारी लैंग्वेजों को आपको नॉलेज है, तो उसमें आपके रोजगार यानी नौकरी की संभावनाएं बहुत ही अधिक बढ़ जाती हैं। और इसके बारे में बताना कि अगर आप ट्रांसलेटर एक बन जाते हैं, अगर आप कई लैंग्वेजों के बारे में जानकारी है, आप किसी भी इंसान को कोई भी भाषा उसमें कन्वर्ट करके उस चीज़ को बता सकते हैं, तो वहाँ पर भी नौकरी की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है, चाहे सरकारी क्षेत्र हो फिर प्राइवेट क्षेत्र हो। तो क्वेश्चन वही कि अनुवाद और रोजगार के बारे में बताना, अनुवाद के क्षेत्र में रोजगार की संभावनाएँ क्या हैं। उत्तर जानते हैं। लिखना है कि अनुवाद का इतिहास काफ़ी पुराना है, किंतु आज वैश्वीकरण के दौर में दो अलग-अलग भाषाओं के लोग संचार और व्यापार कर रहे हैं। ऐसे में अनुवाद की भूमिका और बढ़ जाती है। यह अनुवाद करना किसी मशीन का काम नहीं है। कंप्यूटर के उनमें से अनुवाद काफ़ी हद तक आसान हो गया है, लेकिन पूरी तरह मशीन पर निर्भर नहीं रहा जा सकता, क्योंकि मशीन से अधिकतर सत्तर प्रतिशत ही अनुवाद किया जा सकता है और बाकी तीस प्रतिशत का पूरा करने के लिए एक व्यक्ति की ज़रूरत पड़ती है। इस बात को ध्यान रखेंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर आप किसी भी चीज़ को कन्वर्ट कर रहे हैं, ट्रांसलेट अनुवाद कर रहे हैं, तो वहाँ पर मशीन के माध्यम से भी किया जाता है और मैनुअली व्यक्ति के माध्यम से किया जाता है। लेकिन मशीन के माध्यम से अगर आप सौ परसेंट में सत्तर प्रतिशत ही जो ट्रांसलेशन है या फिर अनुवाद है वो किया जा सकता है। बाकी तीस प्रतिशत जो है वहाँ पर व्यक्ति यानी इंसान की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, ठीक है। वो चाहे जो भी चीज़ आप कन्वर्ट कर रहे हैं, चाहे जो भी ट्रांसलेट कर रहे हैं, वही यहाँ पर बताया गया है। तो तीस प्रतिशत को पूरा करने के लिए एक व्यक्ति की ज़रूरत पड़ती है। फिलहाल मशीन द्वारा अनुवाद बहुत कम देखने को मिलता है, ठीक है, यानी कि देखने को तो मिलता है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन उसकी जो मतलब की संख्या है या फिर प्रतिशत है वो कम है। अनुवाद करवाने वाले संगठन किसी व्यक्ति से ही अनुवाद करवाना पसंद करते हैं, जिसे अनुवादक कहा जाता है, ठीक है, या फिर इंग्लिश में ट्रांसलेटर, ठीक है, हिंदी में अनुवादक। ये सभी अनुवादक प्लस प्रोफेशन होते हैं और इन्हें अच्छा वेतन भी दिया जाता है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति अगर अच्छे से कई सारी लैंग्वेजों के बारे में जानकारी होती है, वो ट्रांसलेटर बन जाता है, अनुवादक बन जाता है, तो उसकी एक मतलब कि एक अच्छे खासे पद पे आ जाता है और अच्छी काफ़ी उसकी क्वालिटी वैल्यू रहती है, ठीक है, मार्केट में। तो उसका एक प्रोफेशन हो जाता है कार्य करना, अनुवाद करना, ठीक है। तो उसकी जो वेतन है वो बहुत ही अच्छा मिलता है, क्योंकि उसको मल्टी लैंग्वेज के बारे में नॉलेज है या फिर मल्टी चीज़ों के बारे में नॉलेज है उसको, ओके। उसके बाद है कि भारत में अनुवाद की ज़रूरत सरकारी और निजी क्षेत्र में दोनों में ही, तो चाहे वो सरकारी कोई चीज़ हो या फिर मतलब कि प्राइवेट हो, सभी क्षेत्रों में दोनों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। कि दोनों के क्षेत्र जो हैं सरकारी प्राइवेट, इन दोनों में बहुत ज़रूरत है अनुवादक या फिर ट्रांसलेटर की, ठीक है, अनुवाद की। और उसके बाद आपको लिखना है अगर क्वेश्चन आ गया तो कि भारत में अनुवाद की ज़रूरत सरकारी और निजी क्षेत्र दोनों की है और आने वाले समय में इसकी मांग बढ़ने की संभावना है, मतलब कि दिन प्रतिदिन डिमांड बढ़े, क्योंकि हर इंसान को हर चीज़ के बारे में नहीं मालूम है और वो दिन प्रतिदिन अपना बिजनेस है, अपना, ठीक है, अपनी जो चीज़ें हैं उसको एक्सप्लोर कर रहा है, ज़्यादातर लोगों तक पहुंचा रहा है, सर्विस दे रहा है। तो भैया सिंपल सी बात है, हर इंसान तो एक ही भाषा जानता नहीं, तो वहाँ पर अनुवादक की जो है वो मांग है, डिमांड है, बढ़ने वाली है और बढ़ती भी जा रही है। इस दौरे में हम अनुवाद के क्षेत्र में रोजगार की कई विकल्प देख सकते हैं। सरकारी और निजी क्षेत्र में अनुवाद की आवश्यकता का विवरण इस प्रकार है, जैसे कि सरकारी क्षेत्र में सरकार के लगभग सभी विभागों में अनुवादक की ज़रूरत होती है। गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट हो, ठीक है, कोई भी डिपार्टमेंट हो, चाहे वो रेलवे का हो, चाहे बैंकिंग का सेक्टर हो, ठीक है, वो चाहे, ठीक है, आपका ये पुलिस का सेक्टर हो, ठीक है, चाहे वो आर्मी का हो, ठीक है, किसी भी क्षेत्र में, हर क्षेत्र में सरकारी जितने भी क्षेत्र हैं, चाहे वो कोई दफ्तर हो या फिर कोई ब्लॉक हो, कोई तहसील हो, ठीक है, एनीथिंग, तो सभी जगह इसकी ज़रूरत है और हर जगह अनुवादक है भी। और जो सरकारी दस्तावेज़ों का अनुवाद करते हैं, भारत में राजभाषा अधिनियम के तहत सभी सरकारी दस्तावेज़ों का अंग्रेजी और हिंदी भाषा में होना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप देखेंगे भारत में जो संविधान के हिसाब से वो जो सरकारी चीज़ें होंगी वो इंग्लिश हिंदी में दोनों होंगी, क्योंकि ये साफ साफ लिखा गया संविधान में कि भैया कोई भी चीज़ हो वो पहले तो हिंदी कंपलसरी है, उसके बाद आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं। तो दोनों भाषाओं में हर चीज़ का वर्णन किया गया है, जितनी भी सरकारी चीज़ें हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद निजी क्षेत्र में, तो निजी क्षेत्र में कई ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें अनुवाद की आवश्यकता है, जैसे कि न्यूज़ न्यूज़पेपर आप देखते हैं न्यूज़ मीडिया में, विज्ञापन कोई आप एडवर्टाइजमेंट करें, कोई ऐड करें, फिल्म के क्षेत्र में, प्रकाशन में यानी कि जहाँ बुक प्रकाशित होती हैं, अनुवादक एजेंसियाँ हैं, आदि क्षेत्रों में इन सभी आदि जो क्षेत्र हैं इसमें अनुवाद की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऐसे में इन क्षेत्रों में विभिन्न भाषाओं में प्रसारित सूचनाओं को, यानी कि भैया जो पेपर होता है, कोई न्यूज़पेपर होता है या फिर कोई ऐड होता है, कोई फिल्म होती है, तो वो एक ही भाषा में नहीं होती, कई भाषाओं में होती है, ठीक है। कई भाषा का मतलब ये हुआ कि ताकि अलग-अलग भाषा के जो पब्लिक है, ऑडियंस है, वो अपनी अपनी भाषा में देख सके, ठीक है, और लोगों तक उसकी जानकारी हो सके कि हाँ भैया इस ये वाली जो है मूवी, कोई मूवी रिलीज होती तो कई सारी भाषा में, इंग्लिश में, हिंदी में और तमिल, तेलुगु, अन्य भी भाषाओं में रिलीज होती है, आपने देखा भी होगा अच्छे से, ठीक है। वहीं पर यहाँ वही बताया जा रहा है कि सूचनाओं को विभिन्न भाषा भाषी लोगों तक पहुँचाने हेतु अनुवादक की आवश्यकता पड़ती है। सरकारी विभाग में अनुवादक की नौकरी पाने के लिए एस एफ सी, ठीक है, S S C junior Hindi translator की परीक्षा पास करनी होती है और इंटरप्रेटर के लिए सरकार अलग-अलग वैकेंसी निकालती है जो संसद के आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं। इसके लिए हिंदी या अंग्रेजी में मास्टर डिग्री और अनुवाद में पीजी डिप्लोमा होना आवश्यक है या फिर अनिवार्य है। ये अगर आप एक ट्रांसलेटर या फिर एक अनुवादक बनना चाह रहे हैं तो आपको ये चीज़ें मैंडेटरी होनी चाहिए। एसएससी जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की परीक्षा आपको देनी पड़ेगी, पास करनी पड़ेगी। उसके बाद इंटरप्रेटर के लिए सरकार अलग-अलग जो वैकेंसियाँ हैं, नौकरी हैं, वो निकाला करती हैं और ये आपको संसद की आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिल सकता है। और आपको इसके लिए अनुवादक के लिए ज़रूरी है कि हिंदी और अंग्रेजी में आपको मास्टर डिग्री, यानी कि यानी कि आप क्या समझ रहे हैं, मास्टर डिग्री आपको होनी चाहिए, ठीक है, और पीजी डिप्लोमा भी अनिवार्य है अगर आप एक ट्रांसलेटर बनना चाह रहे हैं तो। बहुत ही ज़्यादा स्कोप है अनुवादक के क्षेत्र में, यानी ट्रांसलेटर के क्षेत्र में। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, पूरा आप डीपली पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भैया अनुवाद की प्रक्रिया के बारे में बताइए। तो अनुवाद की प्रक्रिया के प्रक्रिया के बारे में यानी प्रोसेस के बारे में जानते हैं। उत्तर सुन लीजिए, लिखना है कि सैद्धांतिक, ठीक है, सैद्धांतिक दृष्टि से अनुवाद कैसे होता है, यह मन में क्वेश्चन रहता है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। इसका जो अनुवाद है वो निवैयक्तिक विवरण ही, ध्यान से सुनेंगे, निवैयक्तिक विवरण ही अनुवाद की प्रक्रिया यानी कि प्रोसेस है। भाषा व्यवहार की एक विशिष्ट विधा के रूप में अनुवाद प्रक्रिया का स्पष्टीकरण ऐसी दृष्टि की अपेक्षा रखता है जिसमें अनुवाद कार्य संबंध या फिर संबंधी बहिर, ठीक है, बहिर्लक्षी परिस्थितियों और भाषा संरचना एवं भाषा प्रयोग संबंधी अंतर्लक्षी स्थितियों का संतुलन हो। उपर्युक्त परिस्थितियों से संबंधित संवैधानिक प्रारूपों के संदर्भ में यह स्पष्टीकरण प्रस्तुत करना आधुनिक अनुवाद सिद्धांत का विशिष्ट माना जाता है। ठीक है, तो हालांकि ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट उम्मीद नहीं आने के, लेकिन कुछ परसेंट है तो आप तैयार कर सकते हो थोड़ा बहुत आंसर, तो बेटर ही रहेगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन के आने की उम्मीद कम है, तो आपकी इच्छा तो आप पढ़ सकते हैं, आप अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अनुवाद के प्रकार बताइए, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन आ सकता है, अनुवाद के प्रकार बताइए, अनुवाद के विभेदों का परिचय दीजिए, तो ध्यान से सुन लेंगे।
अनुवाद को कला और विज्ञान दोनों के सॉरी अनुवाद और सॉरी अनुवाद को कला और विज्ञान दोनों ही रूपों में स्वीकार करने की मानसिकता इसी कारण पल्लवित हुई है कि संसार भर की भाषाओं के पारस्परिक अनुवाद की कोशिश अनुवाद की अनेक शैलियों और प्रविधियों की ओर संकेत करती हैं। मतलब कि दुनिया भर में जितनी भाषा हैं उनका एक भाषा से दूसरे भाषा में ट्रांसलेट करना, अनुवाद करना, इन सभी चीज़ों के लिए ही अनुवाद का उदय हुआ है, ठीक है, ताकि कोई भी व्यक्ति किसी भी भाषा से अपरिचित ना रह जाए, ठीक है। प्लस कोई अगर कोई भाषा कोई व्यक्ति बोल रहा है तो वो उस भाषा को किसी न किसी माध्यम से समझ सके, ठीक है। तो इसलिए अनुवाद का बहुत ही बड़ा योगदान है और अनुवाद होना भी ज़रूरी था। और फाइनली अनुवाद की वजह से दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा हमारी जो लाइफ है वो ईजी होती जा रही है, आप सभी को अच्छे से मालूम है। और ध्यान से सुनेंगे आगे। अनुवाद को कुछ विज्ञानियों ने कुछ अलग-अलग तरीक़ों से डिफाइन किया है, उनके प्रकार बताएं। तो पहला जो है वो शब्दानुवाद अनुवाद है, तो शब्दानुवाद के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। स्रोत भाषा के प्रत्येक शब्द का लक्ष्य भाषा के प्रत्येक शब्द में यथावत अनुवादन को शब्दानुवाद कहते हैं, ठीक है। तो परिचय पढ़ लेंगे। उसके बाद दूसरा अनुवाद जो है वो ये है भावानुवाद। भावानुवाद के बारे में पढ़ लेंगे ये भी, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। उसके मतलब कि इसका जो प्रकार है वो छाया अनुवाद, ये भी मतलब कि अच्छा टॉपिक है। ये सब प्रकार हैं किसके, किस चीज़ के, अनुवाद के, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद सारा अनुवाद है, व्याख्या अनुवाद है, आंसू अनुवाद है, रूपांतरण अनुवाद है। इसी तरह विभिन्न प्रकार के जो ये इसके टाइप हैं अनुवाद के, जिनके बारे में आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। काफ़ी टॉप लेवल के क्वेश्चन है, अनुवाद के प्रकार फिर क्वेश्चन आएगा, ये सिंपल सी बात है, तो आप डीपली पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बाकी क्वेश्चन आंसर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, ये नहीं कि आपको उत्तर अलग से तैयार कर लेना है, इसी पीडीएफ में है। अगला प्रश्न है कि अनुवाद की सीमाओं के बारे में बताइए, ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये पूरा का पूरा उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, समय ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम ये पूरे के पूरे आपको क्वेश्चन बता दे रहे हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। बाकी ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिएगा और इसमें दिए गए क्वेश्चन आंसर दोनों तैयार कर लीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी। और ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगा और Telegram व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें से जो जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं इनमें से सारे के सारे तो क्वेश्चन आपकी परीक्षा में नहीं आएंगे, लेकिन तीन से चार क्वेश्चन आपको आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, अच्छे से तैयार करेंगे तो हेल्प मिलेगी। बाकी और भी क्वेश्चन हैं जिनको हम आने वाले वीडियो में कवर कराते रहेंगे। बाकी आप अपने चैनल पर जुड़े रहिए, ये आपका अपना ही चैनल success2u है। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।